इस वीडियो में दोस्टों हम लोग बात करेंगे बरबाडोस T10 के दोस्टों आज के लास्ट मैच के बारे में आज का दोस्ट मैच खेला जाएगा आपका VOY और दोस्टों TIT टीम के बीच में यह मैं दोस्टों ध्यान रखी का रात के 12 बजे से स्टार्ट होगा इस वीडियो में दोसो इस मैच के रिगार्डिंग सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं दोनों टीमों का अभी तक का टूनामेंट का परफॉर्मेंस कैसा रहा है और उसके बाद दोसो आगे हम लोग कंबिनेशन और प्लियर के रिसेन मैचों के परफॉर्मेंस पे फोकस करेंगे तो बात कर लें बीओ वाई तो इन्होंने दो मैच खेला है टूनामेंट में जिसमें एक मैच वीन और एक मैच दोसो इनका लॉस रहा है सेम दोसो टी आइटी का भी इन्होंने भी दो मैच खेला है टूनामेंट में जिसमें दोसो एक मैच इन्होंने भी वीन किया था और एक मैच जिनका भी लॉस रहा था दोनों टीम होगा दोस्तों एक जैसा ही performance रहा है इस match में बात कर लिए यार किसका winning chance हाई हो सकता है तो B.U.I. की team दोस्तों ना देखो इनके पास ना बहतरी इन बिकेट टेकर बॉलर है B.U.I. टीम के पास और दो इनके पास बहुत अच्छे batsman है तो मेरे थोड़ा सा advantage B.U.I. को दे रहा हूँ बट कोसिस कीजिएगा इस match में 6-5 का ही combination रखे जिसमें आप 6 player B.U.I. और 5 player दोस्तों T.I.T. का रख सकते हैं 7-4 का combination रिक्सी रहेगा और 8-3-9-2 ये सब combination इस match में बिल्कुल भी try नहीं करना है कीजिएगा तो हार जाइएगा ठिक ना ये clear हो गया दोस्तों अब चलिए हम लोग focus कर लेते हैं combination पे ठिक ना combination जानने से पले एक और जी दोस्तों I hope आप लोग ने telegram channel को join कर लिया होगा साथ ही साथ दोस्तों यदि आप comment section भी देखिएगा उहाँ पर भी first comment पीन के हुआ मिल जाएगा जाएए दोस्तों टेलिग्राम के साथ जूर जाएए अब चलिए focus करते हैं combination स्टार्ट करते हैं वीडियो अपना bicket keeping section से बicket keeping section में आईएगा तो यहाँ पर आपको first option मिलेगा C में earn जो दोस्तों आपको चार नमबर पर बैटिंग करने आएँगे और extra point आपको as a bicket keeper भी provide करते हैं performance दो match के लिए दोनों match में दोस्तों बैटिंग से अच्छा performance रहा है advantage दोस्तों बात कर ले तो देखो performance अच्छा रहा है disadvantage क्या है तो बैटिंग यह थोड़ा नीचे करते हैं चार नमबर पर यार नीचे ही होता है तो selection हाई है मैं रख रहा हूं इनको लेकिन इनके जगा दोस्तों आप grand league में क्या करना है at least एक combination में ही सही आप इस storage को जरू try कर लेना average batsman है लेकिन यह confirm रखी यह open batting करेगा नहीं तो दोस्तों open नहीं आए तो first round तो जरूर आ जाएगा इससे नीचे यह दोस्तों batting नहीं करता है तो यह rotation दोस्तों batting position को देखके आप कर सकते हैं अब आज़े दोस्तों इधर हम लोग batting section तो batting section में आर उबेल must peak है as a batsman नहीं as a baller आपको आएंगे batting के top order में ही first round batting करने आने चाहिए लेकिन balling से दो पर complete balling करके देंगे और balling से इनका दोनों ही match में बेस्ट performance रहा है तो as a baller is important ए जोन आपको दो नमबर पर batting करने आएंगे important player है क्योंकि दोस्तों का बहुत important role रहेगा और इन्होंने दो match खेला है टूनामेन में और दोनों match में बढ़िया performance रहा है फिर नीचे हीगा a springle open batting करने आएंगे must important player है बहुत अच्छे player है दोस्तों ठीक ना drop इनको आपको कतरी नहीं करना डीफ लिप्स दोस्तों last match में देथ में balling करने आए थ लेकिन देथ में balling करने आए दो विकेट ले गए क्योंकि वहाँ पे 200 player मारने को देखता है आउट होने का कोई फिकर नहीं छे ball इनों ने फेका था मैंने live देखा था match जिसमें first ball पे इनको six लगा second ball इनको six गया next ball 200 विकेट ले गए फिर बीट हुगा फिर बिकेट ले जाएंगे जेब राइज दोस्तों first match में दो बर balling किये थे बहुत ज्यादा इनका धुनाई हो गया था जिसे दोस्तों captain ने इनको second over में balling ही नहीं दिया और second match में इनका पत्ता भी cut हो गया तो इसलिए मैंने ही try करना हूं try करना जील में कर सकते हो क्योंकि अभी भी आपक captain करके जाओ कोई problem नहीं दोस्तों 2 over का balling 2 से 3 number पर आके आपको batting भी कर लेंगे फिर नीची एगा दोस्तों क्यार्ट ली first match तो बहुत ही कमाल का गया था बर second match उसे बहुत ज़्यादा खराब रहा लेकिन दोनों match में देखोगे न तो भाई ने 2-2 over का complete balling किया है जिसमें एक over 200 middle face that means over number 4 और एक over death में balling करेंगे over number 8 मैं try कर रहा हूं लेकिन इनके जगा भी आप चाहो तो मैं कुछ option जो इधर batting section से दिया था deep flippy को try कर सकते हो फिर नीची एगा jailing important रहेंगे बिकेट टेकर baller है दोसो match कम खेले लेकिन ध्यान रखना मेरे को लग रहा है आने वाले match हो में आपको एक-एक match में 2-3 बिकेट लेके जाने वाले यह player है ठिक ना last year उन्हेंने same एक match को मेरे को ध्यान आता है last year भाई ने 5 बिकेट ले लिया था आये थे last over balling करने दिथ में और एक ही over में 204 बिकेट ले गए थे तो ऐसे baller को लेके जाओ क्यूंकि यह balling अच्छा करता है मैंने इनका balling देखा एम जोन्स first match में balling का chance मिला भाई ने 2 बिकेट लिया बर second match में इनका भी 200 captain ने पता काट लिया तो इसलिए यार हम लोग भी थोड़ा सा इनको ignore करके ही चलते हैं नहीं तो team में रखे balling ही ना करे तो वो बहुत जादा रिक्सी हो जाएगा उससे बेटर है any young को रख लो जो आपको टुनामेंड में आगे खेलते हुए दिखे ना आख बंद करके रख लीजिएगा ठीक ना मैं तो री कमेंड करूंगा captain bcb आप इनको try कर सकते हो ना खेले तो कोई नहीं अब आज़े दोस्तों इधर हम लोग balling section तो balling section में ace calendar एक match खेले टुनामेंड में लास्टी important pillar balling तो दोस्तों नहीं कर रहे हैं लेकिन ऐसे batsman ही सही दोस्तों लेके जाओ बैटिंग से 30 run का आप इनसे उमीद कर सकते हैं ace marsal power play में balling करते हैं over number 1 दोस्तों over number 3 इनके सामने कोन batting करेगा मैं वो भी बदाता हूं भी हुआई के तरफ से 200 open batting करते हैं ace springer और इनके साथ 200 open batting करते हुए आपको दिख सकते हैं ace storage तो मैं इनको रख रहा हूं team ace marsal का क्योंकि मेरे को लग रहा है कि यह क्या कर सकते हैं यह इनका wicket लेके जाएंगे ace storage का क्योंकि ace springer out नहीं होने वाले है तो उनका wicket लेके जा सकते हैं तो इसलिए मैं इस marsal को रख रहा हूं लेकिन इनके जगा grandling में क्या करना यह जो नीचे आपको नाम दिख रहा है जिनका सिर्फ 5% selection है last match में एक over balling की है बहुत अच्छा balling रहा था बिकेट नहीं मिला था क्योंकि इनके ball पे दोस्वे एक catch drop भी हुआ था आपके दो दोस्व डी समीत रहेंगे बाइस कैप्टेन के लिए आप आर उवेल को भी try कर सकते हो लेकिन बैटिंग से flop चल रहे हैं ध्यान यह रखना है balling बहुत अच्छा करके देंगे एक यह हो गया option next option में नीचे से any young को try कर सकते हो जो balling बैटिंग दोनों confirm करके देंगे यह दो बेस्ट option है अभी के लिए मैंने आर उवेल को ही बाइस कैप्टेन किया है और आप लोग दोस्व इस टीम का स्क्रीन सोट ले लीजे कॉंटे श्वाइन करके रखे दोस्व टस्क के बाद कोई player यदि नहीं खेलता है तो कोई नहीं मैं आपको final team फिर से टेलीग्राम प कियो हूब मिल जायेगा जैए दोस्व टेलीग्राम के साथ जूर जाये और साथि साथ दोस्व यदि अभी तक आपने YouTube चानल को सस्क्राइब नहीं कियो तो दुस्व यूटूब चानल को जरूर सस्क्राइब कीजेगा और सस्क्राइब करने के बाद दोस्व सबसे इंप् वीडियो में, जैह हिन दोस्तों, टिक क्यार और बाबाई